नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। अक्सर Makki ki roti बनाना बहुत ही मुश्किल लगता है, लेकिन अब ये काम बहुत ही आसान होने वाला है। इस वीडियो में मैंने कुछ टिप्स शेयर किए हैं जिससे आप इसे चकले बेलन की सहायता से आसानी से बेल लेंगे और सिर्फ मक्की के आटे से ही पतली और नरम नरम रोटियाँ बनकर तैयार हो जाएँगी। रोटियाँ आपस में चिपकेंगी भी नहीं, एकदम फूली फूली रोटियाँ बनेंगी। इसमें आपको किसी भी तरह का कोई आटा ऐड नहीं करना है। फोल्ड करके देख लेते हैं, काफ़ी सॉफ्ट बनी है। ये इतनी सॉफ्ट हैं कि सिर्फ दो उंगलियों से ही तोड़ लेंगे। चलिए देख लेते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को Subscribe कर दें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएँ जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
ये मैंने दो कप मक्की का आटा ले लिया है। इसे Maize flour corn meal भी कहते हैं। Makki ki roti बनाने के लिए हमें इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है। आपको जितनी रोटी बनानी है उसके अनुसार ही आटा ले लें। इस आटे से मीडियम साइज़ की आठ से दस रोटी बनकर तैयार हो जाएँगी। इसे गूंथने के लिए एक कप पानी लग जाएगा। जितना आटा लेंगे उससे आधा पानी लग जाएगा। यहाँ मैंने दो कप मक्की का आटा लिया है तो एक कप पानी लग जाएगा। अब एक पैन को ले लेंगे, उसमें एक कप पानी डालकर गर्म कर लेंगे। यहाँ पानी को हमें उबलने तक गर्म करना है, उबालना नहीं है, बॉईल नहीं करना है। आधा चम्मच नमक का डाल देंगे। आप नमक नहीं डालना चाहें तो ना डालें। पानी भी गर्म हो गया है। मक्की के आटे को इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। आटे को पानी के साथ मिक्स कर देंगे। ये काफ़ी गर्म है, इसे स्पून की सहायता से ही मिक्स करना है। अब इसे ढककर एक दो मिनट के लिए रख देंगे और ठंडा होने देंगे, जिससे हम इसे अपने हाथों से हैंडल कर सकें। दो मिनट के बाद आटे को परात में या फिर किसी बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। अब इसे हाथों से मल लेना है। इसे तीन चार मिनट तक इसी तरह से मलना है, जिससे ये चिकना हो जाए। ज़रूरत होने पर हाथ में थोड़ा-थोड़ा पानी भी लगा लेंगे और मल लेंगे। ये बहुत ही ज़रूरी स्टेप है, इसे हाथ की हथेली से ही मलना है। थोड़ी देर में देखेंगे कि यह सॉफ्ट हो गया है। हमें इसे इतना ही सॉफ्ट रखना है। इसे रेस्ट देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तुरंत ही लोई तोड़ लेंगे और उसे गोल कर लेंगे। लोई का साइज़ भी ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है, नहीं तो रोटी बनाना मुश्किल होगा। बिल्कुल इसी तरह की लोई बना लेनी है। इसे सूखे आटे से कोट कर लेंगे और हाथों से घुमाते हुए बड़ा कर लेंगे। इसके किनारों को भी ठीक करते जाएँगे। एक बार और सूखा आटा लगा लें और बेलन से बेल लेंगे।
इसे इसी तरह से बेल लेना है, पॉलीथीन आदि किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं करना है। देखिए रोटी कितनी आसानी से बड़ी हो गई है, किनारों को भी ठीक कर लेंगे। देखिए इस रोटी को बनाना कितना आसान है, कितनी आसानी से उठ भी रही है। हमने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है। इसी तरह दूसरी रोटी भी बना लेते हैं। लोई को सूखा आटा लगाकर घुमाते हुए बड़ी कर लेंगे, इससे रोटी गोल बनेगी। फिर से एक बार सूखा आटा लगाकर बेल लेंगे। इसे हल्के हाथों से ही बेलना है और किनारों को भी ठीक करते जाएंगे। सभी रोटियों को हम एक साथ रख देंगे, लेकिन ये देखिए बिल्कुल भी चिपक नहीं रही हैं। अब इन्हें सेक लेते हैं। गरम तवे पर रोटी को रख देंगे। जब ये थोड़ी सिक जाएगी तो इसे पलट देंगे और दूसरी साइड से भी सिकने देंगे। देखिए इसके ऊपर बहुत छोटे-छोटे बबल्स भी दिखाई दे रहे हैं। रोटी दूसरी साइड से भी सिक गई है। इस पर थोड़े से स्पॉट्स भी दिखाई दे रहे हैं। इसे डायरेक्टली फ्लेम पर ही सेक लेंगे। इसे दोनों साइड से पलटते हुए ही सेक लेना है। रोटी बिल्कुल गुब्बारे की तरह फूल गई है। फूली हुई रोटी लंबे समय तक सॉफ्ट बनी रहती है। आप चाहें तो रोटी पर घी लगा लें और इसे पराठे की तरह तवे पर ही सेक लें। रोटी काफ़ी सॉफ्ट बनी है। इस पर desi ghee लगाएं या घर का बना हुआ ताज़ा makkhan डालें। अब Makki ki roti बनाना बिल्कुल भी झंझट नहीं लगेगा, बहुत ही आसानी से बना लेंगे। अधिकतर Makki ki roti Sarson ka saag और गुड़ के साथ सर्व की जाती है। इसे आप किसी भी साग, Palak saag, bathua saag, chana saag, किसी के साथ भी सर्व कर लें। Palak ka saag की रेसिपी मेरे चैनल पर उपलब्ध है, लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां चेक कर लें। इसे तोड़कर भी देख लेते हैं। रोटी इतनी सॉफ्ट बनी है कि सिर्फ दो उंगलियों से ही टूट जाएगी। रोटी बनाते समय ध्यान रखेंगे कि आटा ताज़ा पिसा हुआ ही लेंगे, गर्म पानी का ही यूज़ करेंगे और आटे को तीन से चार मिनट के लिए ज़रूर मलें। Makki ki roti हमेशा ही परफेक्ट बनेगी। जल्दी ही मिलते हैं कुछ और किचन टिप्स के साथ।